ये क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं। यहाँ पे हमें पी वाई और डब्ल्यू वाई निकालना है। मैं यहाँ पे पी को अज्यूम कर लेता हूँ एक थ्री क्रॉस टू का मैट्रिक्स, वाई को अज्यूम कर लेता हूँ एक टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स। अब मुझे पी वाई निकालना है, यानी पी और वाई को मल्टीप्लाई करना है। अगर मेरे ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो मेरा ये वाला नंबर और ये वाला नंबर ये सेम होना चाहिए। अब ये सेम है यहाँ पे तो ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा यहाँ पे ये और ये कैंसिल हो जाएगा और जो रिजल्टिंग मैट्रिक्स आएगा वो होगा थ्री क्रॉस टू। ये हमने मैट्रिक्स निकाल लिया है यहाँ पे, इसकी वैल्यू कुछ ऐसे आ रही है। ऐसे ही हम डब्ल्यू वाई निकालते हैं। डब्ल्यू वाई के केस में हम डब्ल्यू को ऐसा मान लेते हैं three cross two matrix, Y को ये मान लेते हैं। अब अगर मैं डब्ल्यू और वाई निकाल रहा हूँ, डब्ल्यू वाई निकाल रहा हूँ, तो मेरा यहाँ पे ये वाला नंबर और ये वाला नंबर सेम होना चाहिए। यहाँ पे सेम है तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और जो रिजल्टिंग मेरा मैट्रिक्स बनेगा उसका ऑर्डर होगा यहाँ से थ्री और यहाँ से टू, थ्री क्रॉस टू, ये कुछ ऐसे आ गया। इसको हम सॉल्व करें तो मेरी वैल्यू कुछ ऐसे आ जाती है ये। अब अगर मैं इन दोनों Matrices को मल्टीप्लाई करूँ P Y plus W Y, तो मैं नोटिस करूँ दोनों का ऑर्डर जो है वो सेम है। अब क्योंकि ऑर्डर सेम है तभी ये ऐड हो रहे हैं और जो ऐड होकर मेरा मैट्रिक्स बनता है उसका ऑर्डर भी सेम होता है, यानी पी वाई का ऑर्डर है three cross two, W Y का ऑर्डर है थ्री क्रॉस टू और P Y plus W Y का ऑर्डर भी है थ्री क्रॉस टू। तो यहाँ पे हमारी दो तीन कंडीशंस बनी। एक तो पी वाई तभी डिफाइन होगा जब मेरा यहाँ पे ये टू और ये टू, ये दोनों नंबर्स इक्वल होंगे, यानी ये और ये नंबर, और जो नंबर इक्वल होंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा थ्री क्रॉस टू। ऐसे ही डब्ल्यू वाई, डब्ल्यू का ऑर्डर है थ्री क्रॉस टू, वाई का टू क्रॉस टू, ये तब डिफाइन होगा जब मेरा ये वाला नंबर और ये वाला नंबर इक्वल होगा। अगर ये इक्वल है तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और जो रिजल्टिंग मल्टीप्लाई होकर आएगा डब्ल्यू वाई, उसका ऑर्डर होगा थ्री क्रॉस टू, कुछ ऐसे। अब जो मेरा P Y plus W Y का ऑर्डर है वो होगा order of P Y equal to order of W Y, यानी थ्री क्रॉस टू। यही चीज़ हम यूज़ करेंगे, ये तीन चीज़ हमारे क्वेश्चन में।